Pharmaceutical products में मोस्टली प्रिस्क्रिप्शन वाले प्रोडक्ट्स होते हैं, यानी अगर आप उनको खरीदना चाहते हैं तो उसके लिए आपको doctors की प्रिस्क्रिप्शन की ज़रूरत होती है। तो जो आपकी marketing strategy होनी चाहिए pharmaceutical इंडस्ट्री में, तो वो doctors के इर्द गिर्द ही घूमती होनी चाहिए। आप कई तरीकों से pharmaceutical प्रोडक्ट की online marketing कर सकते हो, जिनमें सबसे पहला आता है सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन। किसी भी सर्च इंजन पे अपने प्रोडक्ट को फर्स्ट पेज पे या फर्स्ट रैंक पे लाने की जितनी भी हम गतिविधियां करते हैं, जितने भी हम काम करते हैं, उन सबको हम सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन कहते हैं, ताकि आपके प्रोडक्ट से रिलेटेड या उस मॉलिक्यूल से रिलेटेड कोई भी गूगल पे या किसी भी सर्च इंजन पे अगर कोई प्रोडक्ट को सर्च करता है तो आपका प्रोडक्ट वहां पे दिखाई दे। सेकंड नंबर पे अगर हम बात करते हैं तो वो है search engine marketing. Search engine पे paid एड को चलाने को हम सर्च इंजन marketing कहते हैं, ताकि आपके प्रोडक्ट से रिलेटेड या उस मॉलिक्यूल से रिलेटेड कोई भी गूगल पे या किसी भी सर्च इंजन पे अगर कुछ सर्च करता है तो आपके प्रोडक्ट से रिलेटेड वहां पे ऐड दिखाई दे। थर्ड नंबर पे अगर हम बात करते हैं तो आप ब्लॉग बनाइए। आप स्वास्थ्य संबंधी क्वेश्चन से रिलेटेड ब्लॉग बना सकते हैं। आप किसी बीमारी से रिलेटेड, किसी मॉलिक्यूल से रिलेटेड, किसी प्रोडक्ट से रिलेटेड आप नॉलेज शेयर कर सकते हैं, अवेयरनेस क्रिएट कर सकते हैं। तो ये भी बहुत अच्छा माध्यम होता है अपने प्रोडक्ट्स को promote करने का। फोर्थ नंबर पे अगर हम बात करते हैं तो आप वीडियो बनाइए। वीडियो internet का जो कंजप्शन है उसका 80% से ज़्यादा कंज्यूम करता है। लोग वीडियो देखना पसंद करते हैं, तो आप हेल्थ से रिलेटेड, किसी मॉलिक्यूल से रिलेटेड, किसी भी ट्रीटमेंट से रिलेटेड वीडियो बना सकते हैं और उसके द्वारा आप अपने प्रोडक्ट को भी promote कर सकते हैं। फिफ्थ नंबर पे अगर हम बात करते हैं तो वो है social media marketing. अरबों लोग डेली internet पे सोशल मीडिया का उपयोग करते हैं, तो वो एक बहुत बड़ी ऑडियंस बन जाती है, तो आप उसका उपयोग कर सकते हो अपने प्रोडक्ट को, अपनी सर्विसेज को promote करने के लिए। सिक्स नंबर पे अगर हम बात करते हैं तो वो है email marketing. Email marketing internet marketing के सबसे पुराने तरीकों में से एक है, लेकिन आज भी वो उतना ही प्रभावी है जितना पहले होता था। आप अपने कस्टमर से जुड़े रह सकते हो ईमेल marketing के द्वारा। आप उनको प्रमोशनल मेल भेज सकते हो, आप उनको अवेयरनेस से रिलेटेड मेल भेज सकते हो और उनसे आप कनेक्ट रह सकते हो। सेवन्थ नंबर पे अगर बात करते हैं वो है इन्फ्लुएंसर marketing. जनरली इन्फ्लुएंसर्स के पास एक बहुत बड़ा दर्शक वर्ग होता है, एक बहुत बड़ी ऑडियंस होती है, तो आप किसी भी इन्फ्लुएंसर के साथ अपनी इंडस्ट्री से रिलेटेड जो इन्फ्लुएंसर होते हैं उनके साथ जुड़ सकते हो और अपनी सर्विसेज और प्रोडक्ट को promote कर सकते हैं। लास्ट पर not the least अगर हम बात करते हैं तो वो है online एजुकेशनल प्रोग्राम। आप online continuing medical education events organise कर सकते हो, आप सेमिनार्स ऑर्गेनाइज कर सकते हो, आप बहुत सारे इवेंट्स ऑर्गेनाइज कर सकते हो, जिससे जो मेडिकल कम्युनिटी है उसको आपको खुद अपने साथ जोड़े रखने में मदद मिलती है और उसके साथ आपके प्रोडक्ट और सर्विसेज भी promote होती रहती है, आपकी ब्रांड वैल्यू भी क्रिएट होती रहती है। उम्मीद करते हैं ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी होगी। Thanks for watching.